Welcome everyone. क्या गाइस आपने कभी सुना है कि कोई लड़की फायर फाइटर हो सकती है? और कैसा हो कि अगर उस लड़की को फायर फाइटर नहीं बनने दिया जाए तो आखिर वो अपने सपने को पूरा करने के लिए क्या क्या कर सकती है? मूवी की स्टार्टिंग में हमें एक छोटी सी लड़की दिखाई जाती है जिसका नाम जॉर्जिया था। वो लड़की हद से ज्यादा शैतान थी जो कि हर वक्त उल्टे सीधे काम किया करती थी, जिससे कि वो कभी भी कहीं भी गिर सकती थी, लेकिन हमेशा से ही उसके फादर उसे गिरने से बचा लिया करते थे। आखिर वो इतनी शैतानी क्यों करती है, जिसके बारे में वो अपना पास्ट बताती है कि बचपन के अंदर ही उसकी मॉम उससे बहुत दूर हो गई। उसके डैड एक फायर फाइटर हैं। उन्होंने अपने करियर के अंदर बहुत लोगों की जान बचाई। इसी के कारण जॉर्जिया की शैतानियों से परेशान होकर उन्होंने फायर फाइटर की जॉब को छोड़ दिया। जॉर्जिया ने अपने फादर को देखा ही था कि आखिर वो कैसे काम किया करते थे, इसी कारण वो भी एक फायर फाइटर बनना चाहती थी। वो अपने ही पूरे घर के अंदर ट्रेनिंग लिया करती थी, इसी के कारण कभी कहीं आग लगा देती थी और कहीं ना कहीं हवा के अंदर झूलने लगती थी। अब उसके फादर जॉर्जिया से बहुत ज्यादा तंग हो गए थे कि आखिर उसकी शैतानियां बढ़ती ही जा रही है और एक दिन ऐसा ना हो कि जॉर्जिया को कहीं ज्यादा चोट लग जाए। तब जॉर्जिया कहती है कि आखिर प्रॉब्लम क्या है इसमें, मैं आपके जैसा क्यों नहीं बन सकती। जॉर्जिया के फादर बताने की कोशिश करते हैं कि तुम ये सब मस्तियां कर सकती हो, लेकिन ये मस्ती कभी सीरियस वे में मत लो, क्योंकि तुम एक फायर फाइटर नहीं बन सकती, क्योंकि लड़कियों को फायर फाइटर नहीं बनने दिया जाता। जॉर्जिया इस बात से काफी ज्यादा परेशान थी। इसी के साथ में जॉर्जिया के फादर भी परेशान थे क्योंकि उन्होंने अपनी बेटी को बहुत डांट दिया था। एक ऐसी बात थी जो कि उन्होंने जॉर्जिया को कभी नहीं बताई थी। इसी के कारण वो अपने डॉग को कहते हैं कि एक दिन वो जॉर्जिया को सब कुछ बता देंगे। जिसके बाद कहानी दस साल बाद में शिफ्ट हो जाती है। एक ऐसी जगह पे आग लगी थी जो कि फायर के कलर की तो बिल्कुल नहीं थी, बल्कि पर्पल कलर की फायर थी। यहाँ पे कुछ फायर फाइटर्स इस आग को बुझाने के लिए आए थे, लेकिन ऐसा लग रहा था कि जैसे ये सारे के सारे अलग ही तरीके का बिहेव कर रहे हैं और कुछ ही देर में सारे फायर फाइटर गायब हो जाते हैं। कुछ ही दिनों के अंदर वापस से शहर के अलग अलग जगहों पे थिएटर्स जलने लगे थे और जो जो भी फायर फाइटर्स इन सबको बुझाने आ रहे थे वो सब गायब होते जा रहे थे। जिसके बाद में कहानी जॉर्जिया और उसके फादर के ऊपर ही शिफ्ट हो जाती है। जॉर्जिया बड़ी हो गई थी, साथ ही में अपने फादर के साथ में काम भी किया करती थी, उनकी हेल्प करती थी। इन दोनों को ही शहर की सारी खबरें होती थी, लेकिन फिर भी दोनों एक दूसरे से इस टॉपिक पे कभी बात नहीं किया करते थे। ये दोनों घर के बाहर बैठे थे और इसी वक्त एक फायर ट्रक इनके सामने से गुजरता है। जॉर्जिया के फादर उसे बताते हैं कि बचपन के अंदर तुम्हारा भी सपना था कि तुम भी एक फायर वुमन बनो, लेकिन अच्छा हुआ कि वो सपना तुम बचपन के अंदर ही भूल गई। जॉर्जिया ऐसा बिहेव कर रही थी कि जैसे उसे ये सारी बातें पता ही नहीं है। असल के अंदर तो जॉर्जिया ने अभी तक भी ट्रेनिंग करना स्टॉप नहीं किया था, बल्कि वो अपने घर के अंदर ही काफी सारी जगहों पे ट्रेनिंग किया करती थी। वो रोज रात को अपने टेरेस पे जाके अपने डॉगी के साथ में खूब सारी ट्रेनिंग किया करती थी। इसी वक्त कुछ आवाजें आने लगती है। जॉर्जिया चोरी छुपे सारी चीजें देखती है कि कैसे शहर के मेयर आके उसके फादर से आके बात करते हैं, उन्हें पूरी सिचुएशन समझाते हैं कि आखिर फायर फाइटर्स कहीं गायब हो रहे हैं और आपको वापस से जॉब ज्वाइन कर लेनी चाहिए, क्योंकि जॉर्जिया के फादर बहुत ही पुराने ऑफिसर थे और बहुत अच्छा काम किया करते थे। जॉर्जिया के फादर को जब इतनी बुरी कंडीशन पता चलती है कि शहर के अंदर बहुत बुरा हो रहा है, तब जाके वो इस चीज को एक्सेप्ट कर लेते हैं। जॉर्जिया को भी अब अपने फादर की टीम को ज्वाइन करना था, लेकिन उसे पता था कि वो ऐसे तो कभी नहीं जा पाएगी। इसी के कारण वो एक नए कॉस्ट्यूम को पहनती है और पूरी की पूरी बदल जाती है। वो अपने डैड के पास में जाती है एक जियो नाम का लड़का बनके, ताकि वो उसे टीम के अंदर ले ले। जॉर्जिया के फादर के पास में जो भी टीम आई थी वो इस वक्त तक काफी ज्यादा स्लो थे। कोई भी इंसान इतना एक्टिव नहीं था कि भाग के कोई भी जल्दी से काम कर ले।
इस वक्त सबसे पहले जो आदमी अंदर जाता है वो अंदर जाते ही गायब हो जाता है, जिसके बाद जॉर्जिया अंदर जाती है और उसे पता चलता है कि ये आग जैसा धुआं तो बिल्कुल भी नहीं है, असल के अंदर तो ये कुछ पर्पल कलर का धुआं निकल रहा है, तो आखिर इसके पीछे का कारण क्या है। उसी वक्त उसके सामने एक आग और धुएं से बना हुआ मॉन्स्टर आ जाता है। वो मॉन्स्टर जॉर्जिया की तरफ एक बॉल को फेंकता है। जॉर्जिया उस बॉल को उठा लेती है और इतनी ही देर में उसके फादर आके उसे यहाँ से बाहर निकाल लेते हैं। जॉर्जिया के फादर बताते हैं कि सब अपने अपने तरीके से काम कर रहे हैं, आखिर तुम लोग करना क्या चाहते हो? फायर फाइटर्स की टीम कभी भी ऐसे काम नहीं करती, बल्कि हम लोगों को साथ मिलकर काम करना होगा। जॉर्जिया के फादर कहते हैं कि मुझे ऐसी टीम कभी चाहिए ही नहीं थी जो कि इतना काम ज्यादा बिगाड़ दे, लेकिन सब लोग उनसे माफी मांगते हैं कि आगे से हम आपकी बात मानेंगे। अब एंड टाइम पे उन्हें नई टीम नहीं मिल सकती थी, इसी के कारण उन्हें इसी टीम को एक्सेप्ट करना पड़ता है। अब जॉर्जिया के फादर घर पे लौट चुके थे और उन्हें अपनी बेटी जॉर्जिया से भी मिलना था, जबकि जॉर्जिया तो उन्हीं के साथ काम कर रही थी और वो अपने फादर के घर आने से पहले ही यहाँ पे आके अपनी पूरी ड्रेस वगैरह चेंज कर लेती है। इसी के कारण जॉर्जिया के फादर को पता ही नहीं चलता कि उनकी बेटी उनके साथ में ही थी। जिसके बाद में अगले दिन से सारी की सारी टीम की ट्रेनिंग स्टार्ट हो जाती है। इसी ट्रेनिंग के टाइम पे इनके सामने केस आता है कि एक थिएटर के अंदर आग लग गई है। यहाँ पे जॉर्जिया के फादर और जॉर्जिया जिस थिएटर के अंदर आग बुझाने के लिए जा रहे थे उन्हें वहाँ पे कुछ म्यूजिक सुनाई दे रही थी और इन दोनों को ही फील होता है कि इतने दिनों के अंदर ये जितने भी थिएटर्स के अंदर गए हैं उन सारी जगहों पे यही सेम म्यूजिक प्ले हो रहा है, तो आखिर ये म्यूजिक कौन सा है और सेम म्यूजिक क्यों बार बार में प्ले हो रहा है। इन दोनों को लग रहा था कि शायद इसी म्यूजिक से मॉन्स्टर आया करता है, लेकिन आखिर इनके पास कोई प्रूफ भी नहीं था। जॉर्जिया अपने फादर को इस वक्त वही बॉल देती है जो कि उसने थिएटर से जाने से पहले ही उठा ली थी। जॉर्जिया के फादर को शायद इससे मदद मिल सकती थी कि आखिर ये बॉल क्या चीज है और इससे आग का क्या लेना देना है। अब इस बॉल को चेक किया जाता है और साथ ही में एक म्यूजिक भी प्ले की जाती है ताकि पता लगाया जा सके कि आखिर इससे होता क्या है। जॉर्जिया को इस वक्त ऐसा लगता है कि जैसे मेयर इनके आसपास में ही है और आखिर मेयर इस ट्रेनिंग सेंटर में करेंगी भी क्या। वो एक दरवाजे तक पहुंच जाती है। जॉर्जिया को पता चलता है कि जहाँ जहाँ पे थिएटर के अंदर म्यूजिक बज रहा था वैसा ही सेम म्यूजिक खुद मेयर प्ले कर रहे हैं। इसी के कारण वो ये सारी चीजें रिकॉर्ड कर लेती है और उसके बाद में अपने फादर के पास जाती है। अब जब जॉर्जिया के पास म्यूजिक आ ही चुका था और उसके फादर इस केस को सॉल्व कर ही नहीं पा रहे थे तो वो इसी म्यूजिक को इस बॉल के सामने प्ले करते हैं। म्यूजिक के चलते ही वो बॉल अपने आप एक्टिव हो जाता है और मानो हर तरफ एक इल्यूजन सा फैलने लगता है। देखते ही देखते यहाँ पे आग लग जाती है और जिस जिसने भी इस रोशनी को देखा था वो सारे के सारे वहीं बैठे रह जाते हैं, कुछ कर भी नहीं पाते। जॉर्जिया कैसे तैसे करके किसी एक को उठाती है और उसके बाद में सारे लोगों को यहाँ से बाहर लेके जाती है। जिसके बाद में जॉर्जिया खुद पहले तो अपनी आंखें बंद करती है ताकि वो इस इल्यूजन के अंदर ना फंस जाए और उसके बाद में उस आग को बुझाती है। जॉर्जिया सबको समझा चुकी थी कि आखिर किसी को भी उस आग को देखना ही नहीं है। अब ये अपने नेक्स्ट मिशन के लिए निकल चुके थे। ये लोग जिस थिएटर के अंदर पहुंचे थे वहाँ पे भी हर जगह आग लगी हुई थी। जॉर्जिया कैसे तैसे करके सबको बचा रही थी और तभी वहाँ पे उसे एक लेडी मिलती है। जॉर्जिया इसे पहले से ही जानती थी। जॉर्जिया कैसे तैसे करके उसे पीछे की तरफ खींचती है और उसे बचाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी जमीन टूट जाती है और जॉर्जिया उस लेडी को बचा ही नहीं पाती, बल्कि वो लेडी तो नीचे गिर जाती है। वो इस चीज को लेके काफी ज्यादा डिप्रेशन के अंदर चली जाती है कि आखिर कैसे वो किसी इंसान को बचा नहीं पाई। तब उसके डैड उसके पास आते हैं और कहते हैं कि बेटा फायर फाइटर बनना इतना आसान बात नहीं हो सकता, इसी के कारण हर कोई इस जॉब को नहीं लेता है और ऐसी चीजें तो हमारी लाइफ में हमें देखने के लिए जरूर मिलेंगी। जॉर्जिया जिसके बाद में मेयर का पीछा करने लगती है, साथ ही में इस बार तो वो अपने डैड को भी लेके आई थी। जॉर्जिया के डैड फुल स्पीड से मेयर के दरवाजे को तोड़ने के लिए आने वाले थे, लेकिन गलती से मेयर ने तो खुद ही दरवाजा खोल दिया था। जॉर्जिया के डैड फुल स्पीड से भागते हुए आ रहे थे और उनके सामने मेयर की वाइफ थी। ये दोनों ही गिर के इस कमरे की खुफिया जगह पे पहुंच जाते हैं। ये चीज तो मेयर को भी नहीं पता थी कि आखिर इस जगह पे एक सीक्रेट दरवाजा भी है। जॉर्जिया और उसके फादर नीचे आ गए थे, जहां उन्हें एक बहुत बड़ी लैब मिलती है, ऐसी जगह जहां पे वही बॉल्स बनाई जा रही थी जिससे कि आग निकल सकती है। यहाँ पे हर तरह के, के रीजन लगे हुए थे कि आखिर ये मॉन्स्टर कैसे बना। ये एक इंसान बल्कि एक एक्टर था, वो हर जगह काम मांगा करता था, लेकिन किसी भी थिएटर में उसे काम नहीं मिला। इस गुस्से में आके उसने अपना रिवेंज लिया और फिर हर एक थिएटर को जलाने लगा। उसने सोचा कि इस पूरे शहर को ही जला देना चाहिए, क्योंकि इस शहर ने कभी उसकी मदद नहीं करी। नीचे देखने पे पता चलता है कि यहाँ पे शहर के सारे फायर फाइटर्स को लाया गया था। असल के अंदर वो इंसान चाहता ही नहीं था कि इस शहर को जलने से कोई भी फायर फाइटर बचाए। इसी के कारण जो भी लोग गायब हो रहे थे उन सारे लोगों को एक जगह पे इकट्ठा कर रखा था। जॉर्जिया के डैड इस बात से बहुत खुश थे कि उनके सामने जो लड़का खड़ा है उसने सारे केस को सॉल्व कर दिया। तब जॉर्जिया सोचती है कि अगर इस वक्त उसने अपनी सच्चाई बता दी तो शायद उसके फादर जरूर खुश होंगे। इसी के कारण वो अपनी कैप हटा लेती है और अपने असली रूप के अंदर सामने आ जाती है। लेकिन जॉर्जिया के डैड इस चीज से बहुत ज्यादा भड़क जाते हैं कि आखिर तुमने मुझसे इतना बड़ा झूठ क्यों बोला। जॉर्जिया को भी बहुत बुरा लगता है और वो भी लड़ने लगती है कि आखिर इस चीज से आपको प्रॉब्लम क्या है, मैं सब कुछ सही तो कर रही हूँ। तब जाके जॉर्जिया के डैड उसे असली सच्चाई के बारे में बताते हैं। वो बताते हैं कि जॉर्जिया उनकी असली बेटी नहीं है, बल्कि वो तो एक घर के अंदर आग बुझाने के लिए गए थे, लेकिन वहाँ पे वो पूरी आग नहीं बुझा पाए। इसी के कारण उस फैमिली ने अपनी बेटी को इस फायर फाइटर को दे दिया कि तुम इस बच्ची को बस बड़ा करना। उस फैमिली से मैंने वादा किया था कि मैं तुम्हें किसी भी मुसीबत में नहीं पड़ने दूंगा। इन्हीं दोनों की बातों के बीच में यहाँ पे एक बहुत बड़ा ब्लास्ट हो जाता है। उस ब्लास्ट के अंदर जॉर्जिया के फादर उसे बचा चुके थे, लेकिन खुद पूरी तरीके से इल्यूजन के अंदर आ गए थे। इस वक्त वो फायर मॉन्स्टर भी जॉर्जिया के सामने पहुंच चुका था। ये मॉन्स्टर और कोई नहीं बल्कि वो लेडी थी जिसकी जॉर्जिया जान बचाना चाहती थी। जॉर्जिया इस लेडी को बहुत पहले से जानती थी। वो लेडी मरी नहीं थी, बल्कि ऐसी एक्टिंग कर रही थी कि वो मर गई है। इस लैब के अंदर जिस एक्टर के बारे में बात की गई थी यही वो लेडी थी। वो जॉर्जिया को यहीं छोड़ जाती है, ये बता के कि वो पूरे शहर को बर्बाद करने वाली है। उसके जाते ही जॉर्जिया सबसे पहले अपने फादर को होश में लेकर आती है और अब उसके फादर जान चुके थे कि जॉर्जिया ही एक ऐसी लड़की है जो कि सब कुछ ठीक कर सकती है। इसी के कारण वो जॉर्जिया को कहते हैं तुम जाके उस लेडी को रोको, मैं बाकी सारे फायर फाइटर्स को बचाता हूँ। अब वो फायर लेडी इस शहर की सबसे ऊंची बिल्डिंग पे चढ़ जाती है। अगर पूरे शहर के अंदर आग लगाना था तो सबसे पहले उसे बॉल्स बिखेरनी थी। उसने पूरे शहर के अंदर बॉल्स डाल दी और जैसे ही ये बॉल्स म्यूजिक के आसपास भी आती है तो ब्लास्ट करती है और वहाँ पे आग लग जाती है। जॉर्जिया वहाँ पे ऊपर चढ़ जाती है। उसे कुछ नहीं समझ में आता कि आखिर वो इस म्यूजिक को कैसे रोके, क्योंकि पूरे शहर के अंदर तो बॉल्स फैल गई थी। जॉर्जिया जिसके बाद में फुल स्पीड से ऊपर भागती है, एक के बाद दूसरे पिलर्स के ऊपर चढ़ जाती है। तभी उसे स्पीकर का केबल मिल जाता है जिसे वो डिटैच कर देती है, यानी कि अब म्यूजिक प्ले होगा ही नहीं। इस चक्कर के अंदर उस फायर लेडी को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और वो जॉर्जिया को नीचे गिरा देती है। जॉर्जिया गिरने से पहले एक रस्सी को पकड़ लेती है। फायर लेडी उस वायर को भी काटने वाली थी, लेकिन गलती से वो खुद भी गिर जाती है। कॉलिन एक बुरी लेडी थी, लेकिन जॉर्जिया एक बहुत अच्छी लड़की थी, इसी के कारण वो कॉलिन को भी गिरने से बचा लेती है। इतनी ही देर में जॉर्जिया के फादर अपनी फुल टीम के साथ यहाँ पे पहुंच जाते हैं और वो जॉर्जिया के साथ में इस लेडी की भी जान बचा लेते हैं। अब तो फाइनली जॉर्जिया का सपना पूरा हो गया था, क्योंकि उसे एक ऑफिशियल फायर वुमन बना दिया गया था, साथ ही में मेडल भी दिया गया था। इसी के साथ गाइस ये शानदार मूवी यहीं पे खत्म हो जाती है। तो आप सभी लोगों को ये मूवी कैसी लगी मुझे जरूर बताइएगा। तो चलिए फिर मिलते हैं आप सभी लोगों से अगली मूवी में, तब तक के लिए टाटा।